Hello friends, welcome back to my channel tech Guru. Friends, Indian market में आपको बहुत ही जल्द एक और फ़ोन नज़र आने वाला है जो कि बहुत ही शानदार और बहुत ही दमदार फ़ोन है। फ्रेंड्स, उस फ़ोन का लॉन्च करने वाली कंपनी का नाम है ओप्पो। अब आप तो आप समझ ही गए होंगे मैं किस फ़ोन की बात करने वाला हूँ फ्रेंड्स। जी हाँ, ये फ़ोन है साढ़े सात मिलीमीटर स्लिम और एक सौ इकसठ ग्राम का खाली। इस फ़ोन का नाम है friends Oppo Reno 4 Pro। अभी रेनो 3 लॉन्च हुआ था और अब इन्होंने लॉन्च किया है OPPO Reno 4 Pro। तो आज इस वीडियो में मैं फ्रेंड्स वही इसी फ़ोन की स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स के बारे में बताने वाला हूं आप लोगों को कि इस फ़ोन में के, के अंदर आप लोगों को क्या-क्या मिलेगा। तो फ्रेंड्स आइए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं और मैं बताता हूं आपको कि क्या-क्या फ़ोन में अवेलेबल है। फ्रेंड्स, ओप्पो ने भी मोबाइल जगत में बहुत तरक्की कर ली है। वो भी हमेशा अधिकतर एक्सपेरिमेंट्स करता रहता है कि हम कुछ ऐसा करें कि हम अपने मोबाइल लवर्स को कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ नया दें और कुछ ना कुछ ऐसा पैकेज बना करके दें कि एक ही मोबाइल में उसे सारी चीज़ें मिल जाए। तो शायद इसीलिए उन्होंने Reno 4 Pro को लॉन्च किया है। तो आइए देखते हैं कि Reno 4 Pro में हमें क्या क्या मिलने वाला है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हम अगर बात करें इसके स्क्रीन की, तो हमें मिलने वाली है साढ़े छः इंच की फुल एच डी स्क्रीन। और अगर इसकी थिकनेस की हम बात करते हैं फ्रेंड्स, तो इसका थिकनेस है साढ़े सात मिलीमीटर का, अराउंड 7.7 मिलीमीटर का इसका थिकनेस है, जो कि बहुत स्लिम है, जो कि बहुत स्लिम फ़ोन है फ्रेंड्स और बहुत ही हैंडी है। कर्व्ड ग्लास के साथ आया है ये फ़ोन फ्रेंड्स, एक ही वेरिएंट में आया है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, आठ जी बी प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी के साथ ये फ़ोन आया है, जिसको आप एक्सपेंड कर सकते हैं दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन जी बी के मेमोरी कार्ड से, दो सौ छप्पन जी बी के मेमोरी कार्ड से आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। बाकी बात करते हैं अगर फ्रेंड्स इसके हम रिस्पॉन्सिव टच की, तो बहुत ही रिस्पॉन्सिव टच है इसका फ्रेंड्स की, मतलब आपको जब आप इसको टच करेंगे, जब आप इसको यूज़ करेंगे तो आपका स्मूथनेस, आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा इसको स्मूथनेस में। बाकी रेजोल्यूशन की अगर बात करें फ्रेंड्स, तो इसका रेजोल्यूशन हमारे, हमें जो यहाँ इसमें मिलने वाला है इस फ़ोन में, वो है एक हज़ार अस्सी बाई चौबीस सौ पिक्सल्स का हमें रेजोल्यूशन मिलने वाला है। शार्प स्क्रीन है इसकी फ्रेंड्स, क्योंकि ये चार सौ दो पी पी आई के साथ आ रहा है, चार शार्प स्क्रीन है इसमें। बाकी इसमें पीछे जो इसका मेन यूएसपी है फ्रेंड्स, वो है क्वाड रियर कैमरा सेटअप। चार कैमरे का फुल सेटअप, फुल पैकेज इन्होंने दिया है चार कैमरे का, जो कि आजकल आप देख रहे हैं कि लेटेस्ट के फ़ोन्स में जितने भी फ़ोन्स लगता है अभी हाल में लॉन्च हो रहे हैं, तो उसमें लगभग सब में, सभी में चार कैमरे का सेटअप दिया जा रहा है। तो इसमें भी चार कैमरे का सेटअप है, इसके विषय में मैं आपको आगे बताता हूँ। बाकी इसमें फ्लैश कैमरा है, वो तो आप जानते हैं सब में होता है। हाँ, इसमें एक चीज़ और है कि फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है ये फ्रेंड्स, कि ऐसा नहीं है कि फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं सपोर्ट करता है। मैं इसकी कीमत के बारे में भी आपको आगे बताता हूँ फ्रेंड्स कि कितने का पड़ने वाला है, क्योंकि इंडियन मार्केट में ये लॉन्च तो हो चुका है, अभी रिलीज़ नहीं हुआ है, अभी शॉप्स में आया नहीं है। तो मैं आपको अभी इसकी कीमत के बारे में बताता हूँ। बाकी इसमें स्टोरेज आपको पता ही दिया मैंने, ऑक्टा कोर सीपीयू है इसका। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इसका कि जब कोई फ़ोन लेने जाता है मार्केट में या शॉप पर या ऑनलाइन परचेज़ करता है, तो सबसे पहले उसके दिमाग में आता है कि इसका टेक्निकल सपोर्ट क्या है, इसका टेक्निकल फीचर क्या है इस फ़ोन का, क्योंकि वो सबसे पहले ये जानना चाहता है, कोई भी कस्टमर हो, कोई भी बायर हो, वो सबसे पहले यही जानना चाहता है कि हमारा फ़ोन कितना टिकाऊ हुआ है। तो मैं इसके बारे में आप लोगों को बता देना चाहता हूँ फ्रेंड्स कि ये एंड्रॉयड, इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है एंड्रॉयड 10 के साथ आया हुआ है। कलर ओएस इसका 7.2 है। रेजोल्यूशन मैंने आपको बता ही दिया था कि एक हज़ार अस्सी बाई चौबीस सौ पिक्सल्स का है। और प्रोसेसर जो मेन होता है वो है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 720G का।
क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 720G का चिपसेट पर है ये, और ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, 2.3 गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। तो Friends इसका टेक्निकल सपोर्ट बहुत अच्छा है, जो इस समय लेटेस्ट चल रहा है वही है। आगे आपको मिलने वाला है Friends इसमें छोटा सा चिन्ह, जिसे हम सेल्फी कैमरा कह सकते हैं, जो कि हमारा होने वाला है 32 मेगापिक्सल का। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ Friends कि इसमें जो बहुत ही अच्छी चीज़ इसमें निकल के आई है, मैंने इसमें सर्च किया, जो रिसर्च किया, तो इसमें यही हमें मुझे मिला कि ये 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें मिलता है Friends हम लोगों को, कि जितना तेज़ हमारा रिफ्रेश हो जाता है इससे फ़ोन को इसमें बहुत ज़्यादा स्मूथनेस आ जाती है। मतलब इसको आप जब यूज़ करेंगे तो आपको फील होगा कि बहुत ज़्यादा स्मूथ है ये फ़ोन। इसमें आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है और एक सौ अस्सी हर्ट्ज़ का इसमें टच सैम्पलिंग रेट मिलता है Friends. इसलिए इसको यूज़ जब भी आप करेंगे तो बहुत स्मूथनेस आपको मिलेगी Friends. और बाकी इसमें मैं आपको बता दूं कि इसमें सारी चीज़ें हैं, कनेक्टिविटी में सपोर्ट करता है three G, four G, VoLTE, WiFi, Bluetooth, सारी चीज़ें, सारी चीज़ें फुल पैकेज है। और सेंसर्स की अब बात करते हैं Friends, तो इसमें मुझे हाँ सॉरी मतलब इसमें हमें मिलने वाला है Friends कि in display fingerprint sensor, in display fingerprint sensor मुझे हमें मिलने वाला है Friends. फेस अनलॉक भी इसमें अवेलेबल है। बाकी साढ़े तीन M M, three point five M M jack के साथ ये हेडफोन्स भी इसमें मिलेंगे। हेडफोन्स भी मिल रहे हैं Friends इसमें, क्योंकि आजकल देख रहे हैं आपके Friends कि हेडफोन्स बैन हो गए हैं, लेकिन इस फ़ोन में हेडफोन, हेडफोन्स भी आपको मिल रहे हैं three point five M M jack के साथ। अब बात करते हैं Friends कैमरे की, तो हमारा इसका क्वाड रियर कैमरे का जो सेटअप है, इसमें पहला कैमरा जो प्राइमरी कैमरा है Friends वो हमें मिलने वाला है 48 मेगापिक्सल का, one M by five eighty six का, one M by five eighty six का 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है हमारा। सेकेंडरी कैमरा जो हमारा है Friends वो हमारा 8 मेगापिक्सल का है, वाइड एंगल कैमरा है वो। थर्ड हमारा और फोर्थ कैमरा हमारा जो है वो दो दो मेगापिक्सल्स के हैं। इसमें कोई भी घबराने या कोई भी सोचने ऐसी सोचने वाली बात नहीं है। थर्ड और फोर्थ कैमरा इनका जो दो दो मेगापिक्सल का है उसके बारे में बता दूं आपको कि माइक्रो और मोनो कैमरा है ये, जो कि पोर्ट्रेट फोटोज कैप्चर करने के लिए यूज़ होता है, तो सफिशिएंट है, it's sufficient. बाकी फ्रंट कैमरा तो मैंने आपको बता दिया कि बत्तीस मेगापिक्सल का इसका फ्रंट कैमरा है। तो Friends ये थी सारे फीचर्स अराउंड लगभग कि mono four sorry Reno four pro में हमें क्या क्या मिलने वाला है। तो ये बहुत ही अच्छा फ़ोन होने वाला है क्योंकि फोर के रिकॉर्डिंग है, इसमें फ्लैश लाइट है और फ्रंट कैमरा इसका बत्तीस मेगापिक्सल का है, इसके वीडियो रिकॉर्डिंग एक हज़ार अस्सी पी की है, थर्टी एफ पी एस है, फुल एच डी पर रिकॉर्डिंग होती है, रैम भी इसकी अच्छी है, हैवी रैम है, हैवी स्टोरेज है, जी पी आर एस भी है, एज भी है, थ्री जी मिल जाएगा, फोर जी है, वोल्ट है। अब थ्री जी तो खैर कोई यूज़ नहीं करता, फाइव जी का ज़माना आने वाला है Friends, फिर भी इसमें थ्री जी सपोर्ट है, फोर जी सपोर्ट है, वोल्ट है, वाईफाई है, ब्लूटूथ है, यू एस बी, मतलब फुल पैकेज के साथ इन्होंने दिया है। म्यूजिक भी आप इसमें चला सकते हैं, M P three, A A C, A P E, मतलब जितने भी टाइप के फॉर्मेट्स होते हैं वो सारे म्यूजिक आप इसमें चला सकते हैं। वीडियो आप एम पी फोर भी चला सकते हैं Friends. हाँ, इसमें एफ एम रेडियो भी दिया हुआ है। खैर इसमें इस बीच कोई एफ एम रेडियो नहीं सुनता है पिछले कई साल से, मुझे तो नहीं लगता कि मोबाइल में कोई एफ एम रेडियो सुनता होगा। कार में भले लोग सुन लेते हैं, लेकिन मोबाइल में तो मुझे नहीं लगता कि कोई एफ एम रेडियो सुनता है, लेकिन इस पर इसमें एफ एम रेडियो का सपोर्ट दिया गया है। बैटरी इसमें जो मैं आपको बताने वाला था Friends, शायद मुझसे छूट गई थी कि बैटरी इसमें है चार हज़ार एम एच की लीपो बैटरी है, जो कि नॉन रिमूवेबल है। पैंसठ वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ आती है ये, वो 2.0 चार्जर।
के साथ ये बैटरी आती है इसकी, सॉरी बैटरी कह रहा हूँ, ये फ़ोन आता है। तो चार हज़ार एम एच की बैटरी है, हाँ ठीक ही है, बहुत ज़्यादा इसमें कम भी नहीं है, बहुत ज़्यादा इसे बहुत अच्छा भी नहीं कहेंगे क्योंकि आजकल तो पाँच पाँच हज़ार छः छः हज़ार एम एच की बैटरीज आ रही हैं। तो चार हज़ार एम एच की battery is quite good and quite sufficient. बाकी बात करें इसके रेट की तो फ्रेंड्स ये फ़ोन होने वाला है तीस से चालीस हज़ार के बीच का। <laughs> तो अगर आपका बजट तीस से चालीस हज़ार के बीच का होने वाला है, अगर आप तीस से चालीस हज़ार के बीच के कोई फ़ोन देखना चाह रहे हैं तो आप इस Reno 4 Pro को एक बार ट्राई ज़रूर कर सकते हैं, देख ज़रूर सकते हैं कि ये कैसा एक्सपीरियंस है इसका, इसका डेमो ज़रूर दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स बाकी तो मैंने सारी चीज़ें इसमें आपको बता दी, क्लियर आउट कर दी इसके सारे फीचर्स के बारे में। अगर कुछ फीचर्स इफ एंड बट अगर कुछ भी फिर भी कुछ छूट गया हो तो मैं इसको ला, इसके लास्ट में सारे फीचर्स मैं इसको अपग्रेड कर अपडेट कर दूंगा, आप वहाँ उसमें भी आप देख सकते हैं। वीडियो के लास्ट में एंड में मैं आपको सारे फीचर्स दे दूंगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो और यूजफुल और हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और नीचे दी हुई बेल आइकन को प्लीज़ प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे लेटेस्ट और अपडेटेड वीडियोज़ आप तक तुरंत पहुँच सकें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, thank you.